लोग तंत्र के खातिर जिन जिन लोगों ने बलिदान दिया है जो लोग गायड हुए हैं उनके परिवार जनों के प्रती मेरी संबेदना प्रगट करता हूँ और लोग तंत्र के इतिहास में लोग तंत्र के लिए मरना ये मिशाल आने वाली पीजियों को प्रेरणा देती रहेगी मैं चुनाव आयोग को, सुरक्षा बनो को, इस लोग तंत्र की उत्सव की व्यवस्ता को समानने वाले हर किसी को उत्तम तरीके से लोग तंत्र में विश्वात बढाने वाली रवस्ता देने के लिए बहुती उत्तम तरीके से चुनाव प्रक्रियाओं को संपन्न कराने के लिए रजाई पुरवक बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों जब महाभारत का युद्ध हमाप्त हुआ तब स्रीकर्ष्ण से पूछा गया कि आप किसके पक्ष्ण में थे मैं समझता हूँ उस समय महाभारत के काल में भगवान स्रीकर्ष्ण ने जो जबाब दिया था वो आज 21 वी सदी में 2019 के इस चुनाव में हिंदुस्तान के 130 करोज नागरिकों ने जनता जनारदन ने स्रीकर्ष्ण के रुप में जबाब दिया है आज स्रीकर्ष्ण ने जबाब दिया था कि मैं किसी के पक्ष में नहीं था मैं तो सरफ हस्तिनापूर के लिए हस्तिनापूर के पक्ष में खड़ा था आज 130 करोज नागरिक स्रीकर्ष्ण के रुप में भारत के लिए खड़े थे भारत के लिए बत्तान किया था आर इसलिए देश के सामान्य नागरिक के भावना भारत के उजवल भविष्ट की गारंटी है इस चुनाओं मैं पहले दिन से कह रहा था ये चुनाओं कोई दल नहीं लड़ रहा है कोई उमीदवार नहीं लड़ रहा है कोई नेता नहीं लड़ रहा है ये चुनाओं देश की जनता लड़ रही है जिनके आग कान बन थे उनके लिए मेरी बात समयजना मुश्किल था लेकिन आज मेरी वो भावना को जनता जनारदन ने प्रगट कर दिया है और इसलिए अगर कोई विजई हुआ है तो हिंदुस्तान विजई हुआ है अगर कोई विजई हुआ है तो लोगतंत्र विजई हुआ है अगर कोई विजई हुआ है तो जनता जनारदन विजई हुई है और इसलिए हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कायर करता हम सभी एंडिये के साथी नम्रता पुर्वक इस वीजय को जन्ता जनार्दन के चर्णों में समर्पित करते हैं इस लोग सभा के चुनाओं में जो विजय हुए हैं उन सभी विजयताओं को महर्दय पुर्वक बहुत बढ़ाई देता हूँ और सभी विजय किसी भी दल से जित करके आये हो किसी भी पार्श्वभूमी से आये हो लेकिन देश के उजवल भविश्य के लिए प्रतिवत्यता के साथ कंदे से कंदा मिला करकर के भारत के उजवल भविश्य के लिए विजयी सभी जन्द सभी प्रतिनी थी आने वाले दिनों में देश की सेवा करेंगे इस विश्वास के साथ मैं उन सब को शुब कामनाय देता हूँ चार राज्यों में भी चुनाओ थे औरिशा, आंद्र, सिक्किम, अरवनाचल उन विधान सभाओं में जो प्रतिनी थी चुन कर क्या आए है उन उन राज्यों की जन्ता ने जिन सरकारों को चुना है उनको भी मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ और मैं उनसे भी सरकारों को विश्वाद जलाता हूँ कि भारती जन्ता पार्टी भारत के समिधान को समर्पीत है भारत के समिधान प्रति समर्पीत है और फैडरलिजम को समर्पीत है और इसलिए इन चीजों को विजए प्राप्त करने वाले लोगों को मैं भी स्वाद दिलाता हूँ कि केंद्र सरकार उन राज़ों की विकास यात्रा में पूरी तरह कंदे से कंदा मिला करके उनके साथ चलेगी जैसा हमारे अत्रिक जी ने कहा कि भारती जनता पार्टी की करोडों कार करता उनके परिश्रम उनका पुर्शाथ इतना गर्व होता है कि जिस दल में हम है उस दल में ऐसे दिल्दार लोग है कोटी कोटी काहर करता सिर्फ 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 एकी भाव भारत माता की जैर और कुछ नहीं वेकार करता वेभारतिय जनता पार्टी परिवार का प्रतेख साथी कोटी कोटी अभिनंदन का अधिकारिय है जिसने निश्वार का भाव से लोगतंत्र का जन्डा उचा रखते हुए देश के सामाने मानवी की आशा आकांचाओं की पुर्ती के लिए जी जान से लोगतंत्रिक तरीके से इस पूरे लोगसाई के उत्सव में सरीख हो करके उसकी आन बान शान बढ़ाने में यश्र स्वी भूमी का निभाई है भारती ये जन्दा पार्टी की विशेष्टा है और विशेष्टा ये है कि हम कभी दो भी हो गए हम कभी दो भी हो गए लेकिन हम कभी अपने मार्गर से बिचलित नहीं हुए आदर्शों को ओजल नहीं होने दिया न रुके न ठके न चुके कभी हम दो हो गए तो भी और आज दोबारा आ गए दो से दोबारा आने तक इस यात्रा में अनेक उतार चड़ाव आये है दो थे तब भी निरास नहीं हुए दोबारा आये तो भी न हमारी नम्रता चोड़ेंगे न हमारा विवेक चोड़ेंगे न हमारे आदर्शों को चोड़ेंगे न हमारे सवस्कार को चोड़ेंगे साथियों अभी हमारे अदर्शी चुनाव नतीजों की कुछ हाइलाइट बता रहे थे मैं स्वयम आज काफी व्यस्त था उसके काराण चुनाव नतीजों पर मेरा ध्यान नहीं था और इसलिए मुझे पूरी जानकारी भी नहीं है कि कहां क्या हुआ कैसे हुआ लेकिन अध्यक जी ने जो विस्तार के बताया मैं आज रात के बाद समय निकाल करके देखूंगा का दिन पर क्या क्या हुआ है लेकिन जो अध्यक जी ने बताया ये अपने आप में हिंदुस्तान के पॉलिटिकल पंडितों को उनकी सारी बिश्वी सदी की सोच को छोड़ना पड़ेगा ये 21 सदी है ये नया भारत है ये चुनाव का विजय कोई कहता है मोदी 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 ये मोदी का विजय नहीं है ये देश में इमानदारी के लिए तड़कते हुए नागरी की आशा अकांशाओं का विजय है 21 सदी के सपनों को लेकर के चल पड़े नौजवान का विजय है ये विजय आत्म सम्मान आत्म गवरों के साथ एक सौचा लई के लिए तरबती हुई उस मा का विजय है ये विजय उस बिमार वेक्षी का है जो चार-चार-पांच-पांच साल से पैसो के अभाव में उपचार नहीं करवा पा रहा था जिसका आज उपचार हो पाया उसके आशिरवाद की विजय है ये विजय देश के उनकिसानों की है कि जो पसीना भाव करके रास्त के पेट भरने के लिए अपने पेट को भी परिशान करते रहता है और खुद जहमत उठाता रहता है ये उसकी विजय है ये उन चालीस करोड असंगधित बद्दूरों की विजय है जिनको पहली बार लेट के लोगों ने विचार बहुत रखे होंगे लेकिन इस देश में कैसी सरकार जिसपन लेट का लेबल तो नहीं है लेकिन चालीस करोड लोगों के लिए असंगधित कामधारों के लिए पेंशन योजना लागो करके उनको सम्मान जीवन देने का काम की आए ये उनका ये उनका विजय है उन बेघर जिनकी गुजारते गुजारते आज पक के घर में रहने गए है उनका विजय है और जिनका दोहजार बाई तक पक का घर बनना अस्ता है उनका विजय है ये विजय उन मत्यमबर के परिवार का है कि जो कानून नियमों का पानन करता रहा जो देश की भराई के लिए टैक्स देता रहा लेकिन न उसे कभी सम्मान मिला और नहीं कभी उसको भरोसा हुआ कि जो टैक्स देता है वो सचमुझ में देश के काम आता है क्या पाँच सान्दा उसने अनुभो किया कि जो दे रहा है वो सही जगा पे जा रहा है सही काम हा रहा है उस मजबर के मन को जो संतोस हुआ है वो संतोस इस चुनाव नतीजों में नजर आ रहा है इमान दारी को जो ताकत मिली है उस ताकत को इस चुनाव ने एक नई स्विक्रुती दी है और इस प्रकार से जो बड़लाव आया है उस बड़लाव ने ये परिवर्तन लाया है भाईयो बेहनों हमारे देश में ये चुनाव ऐसा हुआ वरना आपने देखा होगा तीस साल तक लगातार देश में विशेश रुख से वैसे ये ड्रामे भाईजू तो लंबे समय से चल देखी है एक ऐसा प्रिंट आउट एक ऐसा प्रिंट आउट एक ऐसा टैंग फैशन हो गई थी कुछ भी करो उसको लगा लो आपके गंगा स्दान करने जना पुन्य मिल जाता था उस टैक का नाम था और फूरी तरह नकली उस टैक का नाम था सेकुलरिजम और नारे लगते दे सेकुलर एक हो जाओ सेकुलर एक हो जाओ आपने देखा होगा 2014 से 19 आते आते है उस पूरी जमात ने बोलना ही बन कर दिया इस चुनाव में एक भी राजनितिक दल सेकुलरिजम का इन नकाब पहन करके देश को गुम्रा करने की हिम्मत नहीं कर पाया है ये बेनकाब हो गए दूसरा हिंदुस्तान में कोई चुनाव ऐसा नहीं गया जिसके केंद्र बिंदु में महंगाई न रही हो ये चुनाव ऐसा है जहां महंगाई एक भी विरोधी दलने आरोप नहीं लगाया ये चुनाव ऐसा है कि जिसमें हिंदुस्तान के पिछले कोई भी चुनाव उठा लिए सब चुनाव प्रस्टाचार के मुद्दे से रंगे से रंगे गए थे प्रस्टाचार के मुद्दों पर चुनाव लड़े गए थे प्रक्ताचार के मुद्दे पर जबाब देने पड़े थे ये पहला चुनाव था जिसमें इस देश का कोई राज़ितिक दल पांच साल के शासन पर प्रक्ताचार का एक आरोप नहीं लगा पाया चुनाव का एक मुद्दा नहीं भारत के लोक्संत्र में ये तील चीज़े कॉंस्टन रही है इस चुनाव में मिसिंग थी और इसलिए पॉलिटिकल पंडितों को समझ नहीं आ रहा था किस तराज़ित से चीज़ों को तोला जाए भाईयो बहनो इस चुनाव ने 21 सदी के मजबूत नीव हमारे सामाजिक, सारवजनिक, राज़ितिक जीवन के लिए निर्मित की है और मैं चाहूंगा कि जो देश का उजवल भविश्य चाहते है सरकार कौन बने, किसकी बने, कौन आए, कौन जाए वो तो जनता करता है करती रहेगी लेकिन भारत के उजवल भविश्य के लिए देश की एकता और अखंडिता के लिए अब भारत ने भारत की जनता ने इस चुनाओं में एक नया नेरेटिव देश के सामने रख दिया है सारे समाज सास्रियों को अपनी पुरानी सोच पर पुनर विचार करने के लिए देश के गरीब से गरीब व्यक्ति ने मजबूर कर दिया है और वो क्या है अब इस देश में सिरफ दो जाती बचेगी दो जाती ही रहने वाली है और देश इन दो जाती पर ही केंद्रित होने वाला है ये जाती के नाम पर खेल खेने वालो लोगों को ये बहुत बड़ा प्रहार इस चुनाओं में हुआ है और दो जाती है कौन सी अब 21 सदी में भारत में एक जाती है गरीब भारत की एक जाती है गरीब और दूसरी जाती है देश को गरीबी से मुक्त कराने के लिए कुछ ने कुछ अपना योगदान देने वालों की एक वो है जो गरीबी से बहार आना चाहते है दूसरे वो है जो देश को गरीबी से मुक्त कराना चाहते है ये दो ही जाती है और इसलिए हमें 21 सदी में इन दोनों को ससक्त करना है जो गरीबी से बाहर जिसको लाना है उसको भी ससक्त करना है और गरीबी से बाहर लाने में जो बढ़चर करके मदद कर रहा है उसको भी ताकतवर बनाना है ये दो सक्तियां इस देश पर गरीबी के कलंग को मिटा सकती है इस सपने को ले करके हमें चलना है दोस्तों ये चुनाओ इसलिए महत्वपून है कि इसी कालखंड में ये 2019 से 2024 ये पांच साल का कारकाज और इतना प्रचंड जनमत प्रचंड मेंडे बहुत बड़ी घटा है जी विश्वकवा चम्मित करने वाली घटा है पल पर याद किजिए यही समय है जब मात्मा गांदी के 150 वर्थ देश मनाएगा यही समय है जब 2022 में भारत की आजादी के 75 साल मनाएगा गांदी 150 और भारत 75 यह हमारे लिए इन पास साल को 1942 से 1947 के साथ हम प्रतिपल जोड़ करके देखें प्रतिपल जोड़ करता था आजादी के लिए करता था स्कूल छोड़ देता था आजादी के लिए जेल जाता था आजादी के लिए खादी पहनता था आजादी के लिए जारू लगाता था आजादी के लिए बच्चों की पढ़ाई करवाता था आजादी के लिए स्वदेशी का पारण करता था आजादी के लिए 42 से 46 तक 47 एक जनांदोलन ने देश को आजादी प्रहाने में बहुत बड़ी मदद की थे ये 1924, 2019 से 2024 ये कानखन देश की आजादी के सिपाईयों का स्मरन करने का है और देश वासी भी ताय करें कि इन 5 साल का हम 130 करोड लोग उस समय तो जनसंख्या भी इतनी नहीं थी और बड़ी-बड़ी सल्तनत को पराच कर दिया था आज हम 130 करोड लोग है अगर हम संकल्प कर लें कि देश को सभी मुसीबतों से मुक्त करना है देश को एक समर्ट राष्ट की तरफ ले जाना है एक विच्षित भारत बना करके सांप ले ली है हमारे गरीब से गरीब की सामान ने आवा सकता है उसको पूरन करना है अगर 2019 से 2024 जो स्पिरीट आजादी का था वो स्पिरीट सम्रुद्ध भारत के लिए बन जाए स्वतंत्र भारत का वो स्पिरीट सम्रुद्ध भारत का स्पिरीट बन जाए दोहजार चौबिस के पहले देश को हम नई उचाए यो पर ले जा सकते हैं और इसलिए दोस्तों कि इस चुनाव को हमें नमरता से शुकारणा है हम सरकार सरकार तो बहुमत से बनती है और जन्ता ने बना भी दिये लेकिन लोग तंत्र के समस्कार लोग तंत्र का स्पिरीट भारत के सम्रिधान का स्पिरीट हमें इस बात के लिए जिम्मेवारी देता है कि सरकार भले बहुमत से बनती हो लेकिन बेश सर्वमत से चलता है और इसलिए मैं आज सार्वजनी कुर्प से कहता हूँ चुनाव में क्या हुआ, कैसे हुआ, कौन बोला, क्या बोला मेरे लिए वो बात भी चुकी है हमें आगे देखना है हमें सब को साथ लेकर के चलना है हमारे कोर विरोधी होंगे, उनको भी साथ लेकर चलना है बेश हीद के लिए चलना है और इतना बड़ा प्रचंड बहुमत के बाद भी पूरी नम्रता के साथ चलना है लोग तंत्र की मर्यादाओं के बीच चलना है सम्मिदान, सम्मिदान यही हमारा सुप्रीम है उसी के चाया में, उसी के हर शब्द के भाव को पकरते विए हमें चलना है और उस काम में भारती जनता पार्टी का कोई कार करता भी हिंदुस्तान का हर कोई नागरिक भी उसी उमंग और उसा के साथ हमसे जुड़ेगा यह मेरा विश्वास है भाईयो बहनों, देश ने हमें बहुत दिया है मैं आज इस पल देश्वासियों के सामने भी कुछ कहना चाहता हूँ मैं देश्वासियों को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि आपने इस फ़कीर की जोली तो भर दी मेरे प्यारे देश्वासियों आपने इस फ़कीर की जोली भर दी है बड़ी आशा अपेक्षा के साथ भरिये मैं जानता हूँ आपकी आशा आकांख्षा आपके सपने आपके संकल्प बहुत कुछ इसके साथ जुड़ा हुआ है मैं इसकी भरी भातिस गंवीरता को समझता हूँ लेकिन मैं देश को कहूँगा कि आपने 2014 में मुझे जादा जानते नहीं थे लेकिन आपने फ़रोसा किया 2019 में आपने मुझे जादा जानने के बाद उसमें और जादा ताकत काई मैं इसके पीछे की भावना को भली भाति समझता हूँ मैं भली बात ही समझता हूँ जैसे हमीज भाव कह रहे थे गए बहुत वर्षों के बाद एक चुनी हुई सरकार दूसरी बार पूर्ण बहुमत से और पहले से अधिक ताकत के साथ जीत कर गये इसका मतलब देश की जनता का कितना भरोसा है और भरोसा जैसे पड़ता है जिम्मेवारी और ज़्यादा पड़ती है और इसलिए मैं देश्वासियों को कहना चाहूंगा कि आपने मिजे जो दाइत्व दिया है हमारे एंडिये के सब साथियों ने जो हमें समर्थन दिया है एंडिये के साथियों ने भी मिलकर के पूरी महनत की है तब जाकर के मैं देश्वासियों से आज जरूर कहना चाहूंगा और इसे मेरा बादा मानिए मेरा संकल्प मानिए मेरा समर्पर मानिए मेरी प्रदिवत्ता मानिए लेकि मैं जरूर कहूंगा कि आपने फिर से जो मिझे काम दिया है आने वाले दिनों में भी मैं आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में बद इरादे से बद नियत से कोई काम नहीं करूंगा काम करते करते गलती हो सकती है लेकिन बदिरादे से बदलियत से मैं कोई काम नहीं करूंगा दूसरा दूसरा देशवासिया आपने मुझे इतना बड़ा फरोसा इतनी बड़ी जिम्यवारी दी है तब मैं देशवासियों को फिर से कहूंगा कि मैं मेरे लिए कुछ नहीं करूंगा और तीसरी बार मैं सार्व जनीक रूप से कहना चाहूंगा और तीसरी बार मेरे समय का पल पल मेरे शरीर का कन कन सिर्फ और सिर्फ देशवासियों के लिए मेरे देश्वासी आप जब भी मेरा मुल्यांकन करे इन तीन तराजू पर जुरूर मुझे कस्ते रहना कभी कोई कमी रह जाए तो मुझे कोस्ते रहना लेकिन मैं देश्वास्यों को भी स्वास दिलाता हूँ कि मैं सार्वजनित रुप से जो बाते बताता हूँ उसको जीने के लिए भरपूर प्रयाद करूँगा मैं आज हमारे राश्थी अत्यक्ष उनकी पूरी टीम राज्जों के अत्यक्ष राज्जों के टीम पार्थी के पन्ना प्रमुग तक के लोग कुछ लोग पन्ना प्रमुग की बड़ी मजाग उड़ाते रहते निकि उसे पन्ना प्रमुग की ताकत क्या होती है वह आई स्चुनाव में पता चल गए पन्ना प्रमुग से लेकर के राज्जों ये प्रमुग तक इन लक्षावधी कायर करताओं को उनके परिशम को उनकी प्रतिवत्यता को एक बार रजय से बहुत बहुत आभेननन करता हूँ बहुत बहुत पहन्यवाद करता हूँ अन्यवाद मेरे साथ बोलिये भारत माता की बारत माता की बारत माता की बारत माता की बंदे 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 ब कि माने प्रदार्मंति मानियार शेट देशिका हादी आभार सभी कारकरताओं के तरफ से सभी कारकरताओं के लिए भोजन की विजस्ता यहां पे है जो यहां पे कारकरता है इसके लाओ जो बाहर खड़े हुए कारकरता है उन सभी कारकरताओं का बेस्मेंट में भोजन की बेस्मेंट में भोजन की बेस्मेंट में भोजन की ब्योस्ता है आप सभी से निवेदर हैं कि आप भोजन करके जरूर जाएंगे कापी देर से यहां प करता है भोजन भी है और मिस्थान भी है जिरा आप लोग ग्राड करके जाएंगे बहुत बहुत आप सभी कार करता हो गधन नवाद है भारत पाता के जिए करता है भारत पारत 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 झाल झाल